Hello everyone, my name is Chandan Singh. WORD OF THE DAY का सीरीज है, एपिसोड है 73 और आज का जो वर्ड है दोस्तों, इसे हम कहते हैं jeopardize. Jeopardize, इसको आप ऐसे प्रोनाउंस करेंगे। jeopardize एक वर्ब है। jeopardize का मतलब होता है खतरे में डालना। शायद आपको पता भी होगा, वर्ड काफी लोगों को मालूम है, ये भी मैंने इंटरव्यू से उठाया है। ओके, तो jeopardize खतरे में डालना। देखते हैं कि पुट समवन और समथिंग इनटू अ सिचुएशन, किसी को, किसी चीज को या किसी व्यक्ति को ऐसे सिचुएशन में डाल देना इन विच, जिसमें there is a danger of loss, जिसमें खतरा हो लॉस का, हार्म का या फेल्योर का, कुछ खोने का, कुछ हार्म हो जाएगा या नुकसान पहुंचेगा, कोई फेल हो जाएगा, उसका खतरा हो, यानी कि खतरे में डाल देना, उसको बोलते हैं jeopardize. इसके लिए जो सिनोनिम्स है, एंडेंजर बहुत अच्छा सिनोनिम है, ये काफी यूज होता है। एंडेंजर तो बहुत यूज होता है, या तो jeopardize कह लीजिए या एंडेंजर कह लीजिए। बाकी आप एक फ्रेज के रूप में बोल सकते हैं पुट एट रिस्क, या इम्पेरिल भी एक अच्छा वर्ड है। इम्पेरिल, इम्पेरिल का मतलब भी वही जोखिम में डालना होता है। तो ये jeopardize है। सेंटेंसेस देखते हैं guys. If you opt for this career, अगर आप इस करियर को चुनेंगे, you are going to jeopardize your future, तो आप भैया अपने फ्यूचर को खतरे में डालने जा रहे हैं अगर आप इस करियर को चुनेंगे तो। देखिए, by going close to that animal, कोई जानवर, हम कह रहे हैं उस जानवर के करीब जाना, जाने से क्या होगा कि you could jeopardize your life, आप अपने लाइफ को खतरे में डाल सकते हैं। तो by going close to that animal, your decision could jeopardize your relationship, यानी कि आपका जो ये फैसला है ना, ये आपकी रिलेशनशिप को jeopardize कर सकता है, खतरे में डाल सकता है, जोखिम में डाल सकता है। You have jeopardized your friendship, आपने अपने दोस्ती को खतरे में डाल दिया है due to your surly mood, अपने इस अजीब से you know रूठे हुए सरली मूड, एकदम चिड़चिड़ा वाला जो मूड है, उसकी वजह से आपने क्या कर दिया, अपने फ्रेंडशिप को खतरे में डाल दिया है। तो ये है आपका jeopardize, काफी यूज होता है, आप भी इस्तेमाल कीजिए दोस्तों। तो बस आज के लिए इतना ही दोस्तों, आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care, keep practicing and have fun. Thank you guys.